दोस्तों, हमारे खाटू श्याम बाबा को कौन नहीं जानता। आज खाटू श्याम बाबा के इतने भक्त हैं जिनकी कोई गिनती नहीं है। लाखों में भीड़ आए दिन वहां जाती है और जाए भी क्यों ना, ये हारे के सहारे बैठे भी इसीलिए हैं कि जो हार के इनके दर पर आएगा ये उसे सहारा देंगे। और आज की दुनिया में जो हार गया है वो इन्हीं के पास जाता है और जो इनके पास चला जाता है वो कभी हारता नहीं है। श्याम बाबा कौन थे, उनके जन्म और जीवन चरित्र के बारे में जानते हैं। दोस्तों, कौन है हमारे खाटू श्याम बाबा? कई बार मन में सवाल आता है और कई लोग जानते भी हैं कि आखिर कौन थे खाटू श्याम बाबा, क्या था उनका असली नाम। दोस्तों, खाटू श्याम जी का असली नाम बर्बरीक है। Mahabharata की कहानी के अनुसार बर्बरीक का सर राजस्थान के खाटू नगर में दफना दिया था, इसीलिए बर्बरीक जी का नाम खाटू श्याम बाबा के नाम से प्रसिद्ध हो गया है। आज के समय में खाटू नगर सीकर जिले के नाम से जाना जाता है। खाटू श्याम बाबा जी कलयुग में श्री कृष्ण भगवान जी के अवतार के रूप में माने जाते हैं। कहते हैं श्री कृष्ण जी ने इन्हें आशीर्वाद दिया था और जो आशीर्वाद उन्होंने दिया था वो आज सच साबित हो रहा है। कौन थे बर्बरीक? श्याम बाबा ghatotkach और नाग कन्या मौरवी के पुत्र हैं। पांचों पांडवों में सबसे अधिक बलशाली भीम और उनकी पत्नी हिडिंबा बर्बरीक के दादा दादी थे। कहा जाता है कि जन्म के समय बर्बरीक के बाल बब्बर शेर के जैसे थे और इसीलिए उनका नाम बर्बरीक रखा गया। बर्बरीक का नाम श्याम बाबा कैसे पड़ा, इसके पीछे एक कहानी है दोस्तों। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही कमेंट में श्याम बाबा के लिए जय श्री श्याम जरूर लिख दीजिए ताकि आपकी जो भी परेशानियां हैं वो दूर हो जाएं। बर्बरीक बचपन में एक वीर और तेजस्वी बालक थे। बर्बरीक ने भगवान श्री कृष्ण और अपनी मां मौरवी से युद्ध कला कौशल सीखकर निपुणता प्राप्त तो कर ली थी। उसके बाद बर्बरीक ने भगवान शिव की घोर तपस्या की, जिसके आशीर्वाद के स्वरूप भगवान शिव ने बर्बरीक को तीन चमत्कारी बाण प्रदान किए। इसी कारण श्याम बाबा को तीन बाणधारी के नाम से भी जाना जाता है। भगवान अग्निदेव ने बर्बरीक को एक दिव्य धनुष दिया था, जिससे वो तीनों लोकों पर विजय प्राप्त करने में समर्थ थे।
जब कौरवों और पांडवों का युद्ध होने की सूचना बर्बरीक को मिली तो उन्होंने भी युद्ध में भाग लेने का निर्णय लिया। बर्बरीक ने अपनी मां का आशीर्वाद लिया और Mahabharata के युद्ध में भाग लेने चले गए। बर्बरीक में इतनी शक्ति थी कि उनकी मां को डर था कहीं बर्बरीक अपनी शक्ति का दुरुपयोग ना कर दे, इसीलिए उनकी मां ने उनसे एक वचन लिया कि वो हमेशा हारे हुए पक्ष का साथ देंगे और ये वचन बर्बरीक ने अपनी मां को दे दिया कि जो भी युद्ध में हारेगा बर्बरीक उसकी ओर से लड़ेंगे और ये वचन देकर वो निकल पड़े। इसी वचन के कारण और इसीलिए इन्हें कहा जाता है हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा। जब बर्बरीक जा रहे थे तो उन्हें मार्ग में एक ब्राह्मण मिला। यह ब्राह्मण कोई और नहीं, खुद भगवान श्री कृष्ण जी थे, जो कि बर्बरीक की परीक्षा लेना चाहते थे। ब्राह्मण बने श्री कृष्ण ने ब्राह्मण बने श्री कृष्ण ने बर्बरीक से प्रश्न किया कि वो मात्र तीन बाण लेकर लड़ने क्यों जा रहे हैं? मात्र तीन बाण से कोई युद्ध कैसे लड़ सकता है? बर्बरीक ने कहा, उनका एक ही बाण शत्रु सेना को समाप्त करने में सक्षम है और इसके बाद भी वह तीर नष्ट ना होकर वापस उनके तरकश में आ जाएगा और तीनों तीरों के उपयोग से संपूर्ण जगत का विनाश किया जा सकता है। ब्राह्मण ने बर्बरीक से एक पीपल के वृक्ष की ओर इशारा करते हुए कहा कि वो एक बाण से पेड़ के सारे पत्तों को भेद दिखाए। बर्बरीक ने भगवान का ध्यान किया और एक बाण छोड़ दिया। उस बाण ने पीपल के सारे पेड़ों को छेद दिया और उसके बाद बाण ब्राह्मण बने श्री कृष्ण जी के पैरों के आसपास घूमने लगा। असल में श्री कृष्ण जी ने एक पत्ता अपने पैर के नीचे छिपा दिया था। बर्बरीक समझ गए कि तीर उसी पत्ते को भेदने के लिए ब्राह्मण के पैर के चक्कर लगा रहा है। बर्बरीक बोले, हे ब्राह्मण, अपना पैर हटा लो, नहीं तो ये आपके पैर को भेद देगा। श्री कृष्ण बर्बरीक के पराक्रम से प्रसन्न हुए और उन्होंने पूछा कि बर्बरीक किस पक्ष की तरफ से युद्ध करेंगे? बर्बरीक बोले कि उन्होंने लड़ने के लिए कोई पक्ष निर्धारित नहीं किया है, वो तो बस अपने वचन के अनुसार हारे हुए पक्ष की ओर से लड़ेंगे। श्री कृष्ण ये सुनकर विचार मग्न हो गए, क्योंकि बर्बरीक के इस वचन के बारे में कौरव जानते थे। कौरवों ने योजना बनाई थी कि युद्ध के पहले दिन वो कम सेना के साथ युद्ध करेंगे, इससे कौरव युद्ध में हारने लगेंगे, जिसके कारण बर्बरीक कौरवों की तरफ से लड़ने आ जाएंगे। अगर बर्बरीक कौरवों की तरफ से लड़ेंगे तो उनके चमत्कारी बाण पांडवों का नाश कर देंगे। कौरवों की योजना विफल करने के लिए ब्राह्मण बने कृष्ण ने एक दान देने का वचन मांगा। बर्बरीक ने दान देने का वचन दे दिया।
अब ब्राह्मण ने बर्बरीक से कहा कि उसे दान में बर्बरीक का सर चाहिए। इस अनोखे दान की मांग सुनकर बर्बरीक आश्चर्यचकित हुए और समझ गए कि यह ब्राह्मण कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है। बर्बरीक ने प्रार्थना की वो दिए गए वचन अनुसार अपने शीश का दान अवश्य करेंगे, लेकिन पहले ब्राह्मण देव अपने वास्तविक रूप में प्रकट हो, क्योंकि बर्बरीक समझ गए थे कि जिसने शीश का दान मांगा है वो कोई आम ब्राह्मण नहीं हो सकता। भगवान कृष्ण अपने असली रूप में प्रकट हुए। बर्बरीक बोले कि हे देव, मैं अपना शीश देने के लिए वचनबद्ध हूँ, लेकिन मेरी युद्ध अपनी आंखों से देखने की इच्छा है। श्री कृष्ण ने बर्बरीक की वचनबद्धता को प्रसन्न होकर उसकी इच्छा पूरी करने का आशीर्वाद और श्री कृष्ण जी ने बर्बरीक के सिर को चौदह देवियों के द्वारा अमृत से सींचकर युद्ध भूमि के पास एक पहाड़ी पर स्थित कर दिया, जहां से बर्बरीक युद्ध का दृश्य देख सकते थे। इसके बाद श्री कृष्ण ने बर्बरीक के धड़ का विधिवत अंतिम संस्कार कर दिया। Mahabharata का महान युद्ध समाप्त हुआ और पांडव विजयी हुए। विजय के बाद पांडवों में ये बहस होने लगी कि इस विजय का श्रेय किस योद्धा को जाता है, और वो आपस में लड़ने लगे। श्री कृष्ण ने कहा, चूंकि बर्बरीक इस युद्ध में साक्षी रहे हैं, अतः इस प्रश्न का उत्तर उन्हीं से जानना चाहिए। तब परमवीर बर्बरीक ने कहा कि इस युद्ध के विजय का श्रेय एकमात्र श्री कृष्ण को जाता है, क्योंकि यह सब कुछ श्री कृष्ण की उत्कृष्ट युद्ध नीति का कारण ही संभव हुआ है। विजय के पीछे सब कुछ श्री कृष्ण की ही माया थी। बर्बरीक के इस सत्य वचन से देवताओं ने बर्बरीक पर पुष्पों की वर्षा की और उनके गुणगान करने लगे। श्री कृष्ण वीर बर्बरीक की महानता से बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने कहा, हे बर्बरीक, आप महान हैं। मेरे आशीर्वाद स्वरूप आज से आप मेरे नाम श्याम से प्रसिद्ध हो जाओगे। कलयुग में आप कृष्ण अवतार रूप में पूजे जाएंगे और अपने भक्तों की मनोकामना पूरी करेंगे, और जो भी तुम्हारे दर पर हार के आएगा तुम उसे जीत दिलाओगे और तुम हारे के सहारे बन जाओगे। भगवान श्री कृष्ण का वचन सिद्ध हुआ और आज हम देखते भी हैं कि भगवान श्री खाटू श्याम बाबा जी अपने भक्तों पर निरंतर अपनी कृपा बनाकर रखते हैं। श्याम बाबा अपने वचन अनुसार हारे के सहारे बन जाते हैं। इसीलिए जो सारी दुनिया से हारा सताया गया हो, वो भी अगर सच्चे मन से श्याम बाबा के पास जाएगा तो बाबा उसकी जरूर सुनते हैं, उसका कल्याण करते हैं। श्री श्याम बाबा की महिमा अपरंपार है। दोस्तों, कहा जाता है जिस दिन श्री कृष्ण जी ने बर्बरीक जी से शीश का दान मांगा था, उस दिन देव उठनी एकादशी थी। और ये भी मान्यता है कि खाटू श्याम मंदिर में जिस दिन बाबा के शीश की स्थापना की गई थी उस दिन भी एकादशी थी, और इसीलिए दोस्तों देव उठनी एकादशी को भगवान विष्णु के उठने के साथ साथ भगवान श्री श्याम बाबा के जन्म उत्सव के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइए। साथ ही कमेंट में जय श्री कृष्ण, जय श्री श्याम लिखना ना भूले। धन्यवाद।